आपको पाता होगा मैत का एक फ़र्मुला है और इस फ़र्मुला को आप इस तरह से भी लिख सकते जो कि और इस वीडियो में को सिंप्लिफिकेशन के उपर कुछ कोस्टन सौल करके दिखाएंगे जिस कोस्टन के अंसर आप डाइरेक्ट निकल सकते हैं सिर्फ और स्रिफ देखकर किस तरह से जैसे कि इस कोस्टन के अंसर देखी a3-b3 उपर में होगा और नीचे जो कि a2 plus ab plus b2 होगा एने कि a-b, a-b एने कि आप कहा सकते a जो कि 2.3 and b जो कि 27 का क्यूब रूट जो कि 0.3 so 0.3 होगा आपका b so minus कर लेंगे 2 आपका answer होगा किस तरह से इतना जल्दी आप answer निकल सकते हैं इसी के बार में आपके साथ बात करेंगे so इस वीडियो को आप एंड तक देखते रहें so hi friends मैं हूँ दिल और रात दिख रहे smart study for career YouTube चैनल smarter की come tip जाम के लिए shortcut tips and tricks लिके मैं आत रहाता हूँ और यह पर पहला question देखे simplify करना है 2.3 का cube minus 0.27 तो simply आप इसको इस तरह से लिख सकते हैं 2.3 का cube minus 27.27 जो कि 0.3 का cube करेंगे so 0.27 होगा upon 2.3 square plus a into b करना है तो simply 2.3 into b क्या है 0.3 अब देखिए इसको multiply का लिजे जो कि 2.3 into 0.3 जो कि 0.69 होगा plus 0.09 जो कि 0.3 का square तो simply देखिए a cube minus b cube upon a square plus a into b plus b square जो कि a formula आनि कि आप लिख सकते direct a minus b a minus b आनि कि a बाला a जो कि 2.3 b point 3 so 2 अपका answer option b तो चलते हैं next question पर और यह फास second question बहुत easy सा question है देखिए point 89 को मान लिजे a and point 64 को मान लिजे b तो simply क्या होगा देखिए a into a into a a cube minus b into b into b b cube upon a into a जो कि a square plus a into b a b plus b into b b square अब simply देखिए a cube minus b cube upon a square plus a b plus b square आनि कि a minus b अब a minus b आनि कि point 89 minus point 64 जो कि point 25 आप cancer तो इस type questions cancer निकलने के लिए इतना ज़्यदा करने की जोरूत नहीं है अब शिर्प शिर्प जो कि आपर minus कर लिजे point 89 minus point 64 minus कर लिजे point 24 5 आपका answer option a जो चलते है next question पर और यह पाद third question देखिए बहुत interesting सा question है यह आपाद देखिए one point 75 three times है so one point 75 का cube कर लिजे अब minus a cube minus b cube होगा अब b cube किस तरह से लेंगे तो simply नीचे term कर लेते चलिए one point 75 into one point 75 चुकि one point 75 का square plus यह पाद 2.1875 और यह पाद b square देखिए one point 25 one point 25 का square तो simply देखिए दोनों का multiply होगा जो कि a into b तो simply आप इसको कह सकते one point 75 into one point 25 आप assume कर सकते हैं जैकि इस तरह से multiply करके अगर आप चेक करने जाएंगे तो उसमें बहुत ज्यादा टाइम लग जए तो चेक करने जाएंगे आप सिंपली देखकर जो कि थोड़ा सा दिमंग लगाएंगे तो इस तरह से आप निकल सकते हैं फिर दोखिए a cube minus b cube upon a square plus a b plus b square आप कि a minus b आप डाइरेक लिक सकते हैं a क्या है a है जो कि one point 75 and b क्या है minus one point 25 minus कर लिजिए 0.5 आपका answer option b चलते है next question पर और ही पर question number 4 जो कि last question देखे 0.86 into 0.86 into 0.86 so 0.86 का cube होगा minus यह पर 0.14 का cube होगा upon 0.86 का square होगा 0.86 का square plus 0.86 into 0.14 जो कि 0.86 into 0.14 प्लास 0.14 का square अब सिंप्ली देखें a cube minus b cube upon a square plus a into b plus b square एहनी कि आप कहे सकते a minus b direct जो कि formula क्या है और एक बात देख लिजिए a minus b equal to आप कहे सकते है जो कि a cube minus b cube upon a square plus a b plus b square formula कहा से रहे जो कि a cube minus b cube equal to a minus b into a square plus a b plus b से रहे एह formula तो simply आपर a minus b a क्या है a है 0.86 b क्या है 0.14 minus कर लिजिए 0.72 of cancer option a तो उमीद है कि आगे आप इस टाइप questions कैंसर आप बहुत याशन से निकल सकेंगे तो बहुत बहुत धन्नावत दस्ते इस वीडियो को end तक देखने के लिए अगर अचल लगे तो इस वीडियो को जरू लाइक किजेगा तो दोस्ते की साशेयर भी कर दिजेगा अगर आप इस सनल पे नए है तो इस सनल को जरू सब्सक्राइब किजेगा आगे भी इसी तरह का और भी वीडियोस देखने के लिए